गुण बॉर्णिंग बच्चों, आज हम कक्षा तीसरी विशैगनेत पाट चौदा आकडों का चित्रात्मक निरुपन के अंतरगत हम लोग टैली चिन्ह का प्रेयोग करते हुए आकडों का भिलेखन करेंगे और उनको चित्रालेख के रूप में प्रस्तुती कर दॉमालना सिखेंगे तो बच्चों स्कूल की छुट्ती होने के बाद मोनु खेलते-खेलते घर जा रही थी मोनु उसने सभी गाड़ियों के नाम लिखकर एक सूची बनाई कि चलो आज मैंने घर पहुचने तक जितनी भी गाड़ियां मैंने देखी है चलो मैं उसे एक सूची बनाती हूँ और हर एक गाड़ियों का नाम लिखकर के वो उसका चित्र बना रही थी तो कैसे देखते हैं उसने सभी जो भी वाहन उसने रास्ते में देखे थे उसने सभी का नाम लिखा और उस नाम के सामने उसने जितने वाहन देखे थे उतने बार उसने उन वाहनों का क्या बनाया चित्र बनाया जैसे कि सबसे पहले उसने साइकिल लिखा और उसके सामने देखी, एक, दो, तीन, चार, पांट, छे, उसने छे साइकल देखी और उसने साइकल के सामने छे चित्र बनाए, ठीक है, उसी प्रकार से उसने साइकल रिक्षा, रिक्षा, आप लोग जानते हैं ना, तीन पहिया वाला वाहन, है ना, तो उसने उस साइकल रिक्षे को देख उसने चार साइकल रिष्षे देखे और उसका उतना ही चित्र बनाया एक दो तीन चार वैसे ही उसने स्कूटर के सामने स्कूटर का चित्र बनाया जितना उसने रास्ते में देखा था एक दो तीन चार पाट छे साथ आठ तो उसने आठ स्कूटर देखे और उसने आठ स्कूटर का चित्र बनाया वैसे ही उसने बैल गाड़ी का भी चित्र बनाया कितना चितर बनाया एक दो तीन क्यों तीन चितर बनाया क्योंकि उसने तीन ही बेल लाड़ी देखा था रास्ते में है नव वैसे ही उसने जीप देखा और उसने उतने ही जीप के चितर बना दिये एक दो है नव फिर उसने बस लिखा है आगे क्योंकि उसने रास्ते में बस देखा है कितने बस देखे उसने रास्ते में एक दो तीन चार पाँच उसने पाँच बस देखे और पाँच चित्र बना दिये वैसे ही उसने ट्रक भी देखा उसने केवल एक ही ट्रक का चित्र बनाया मतलब उसने उस समय एक ही ट्रक देखा वैसे ही ट्रक्टर का भी चित्र और कितने ट्रक्टर की चित्र बनाए एक दो तीन कितना बनाया उसने तीन ट्रक्टर का चित्र बनाया अब क्या आप सभी बच्चे मोनू के इस सूची को देखकर बता सकते हूं कि कौन-कौन सी गाड़िया देखी बिल्कुल सााइख्यल, जीब, बैल गाड़ी, बस, अच्छा, ट्रक, स्कूटर और ट्रैक्टर, बिल्कुल, मौनू ने इतनी सारी गाड़ियां देखी है, ना, तो बच्चों, क्या आप मौनू की इस सूची को देखकर के बता सकते हो, कि बैल गाड़ी और जीप में किस की संख्या अधिक है, तो यहाँ पर आप चीतर में चलता है, कि बैल गाड़ी की संख्या जीप से अधिक है, है ना, अब क्या सूची को देखकर आप यह बता सकते हो, कि कौन-कौन सी गाड़ियां बराबर संख्या में है, तो बिल्कुल, यहाँ पर आप देख रहे हैं, बैल गाड़ी की संख्या, एक, दो, तीन, और ट्रक् अब क्या सूची को देखकर आप यह बता सकते हो, कि कौन सी गाड़ी सबसे अधिक बार है ना, मोनु को दिखाई दी, तो चलिए देखिए, साइकिल को उसने छै बार देखा, जीप को उसने दो बार देखा, बस को उसने पाँच बार देखा, स्कूटर को उसने आठ बार बेल गाड़ी को उसने तीन बार देखा, साइकिल रिक्सा को उसने चार बार देखा, ट्रक को के वल उसने एक ही बार देखा, और ट्रेक्टर को उसने तीन बार देखा, है ना, तो इससे हमें क्या पता चलता है, कि मोनु ने सबसे अधिक बार कौन सी गाड़ी देखी, स्क उनुने चित्र के द्वारा गाणियों की संख्या बताई है तो चित्र के द्वारा इस प्रकार से हम अपनी सूची तैयार करते हैं यही आकडों का चित्रात्मक निरुपन कहलाता है आप भी बिल्कुल इसे अपने घर में प्रयास करेंगे जैसा मैं अगला गतिविधी आप बताने वाली हूं अगला गतिविधी हम करने वाले हैं यहां पर आपको दिखाई दे रही है एक रसोई घर अब रसोई घर में कुछ चित्र बने हुए हैं किसके सब्जियों के अब यह रसोई घर किसकी है हेमवत्ती की है है तो चलिए हेमवत्ती के रसोई में सब्जियों चित्र में दिखाई गई है, तो देखते हैं कौन-कौन से सब्जी कितनी मात्रा में है, है ना, कितनी संख्या में है, हैं तो सबसे पहले आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पर प्याज 1, 2, 3, 4 यहाँ पर 4 प्याज रखे उए हैं उसके बाद आपको कौण सा चितर दिखाई दे रहा है आलू का चितर दिखाई दे चलिए आलू को भी गिन लेते हैं, एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, साथ, आठ, नौ, दस, है ना, तो आलू की संख्या है यहाँ पर, दस, वैसे ही टेमाटर, अब टेमाटर को भी गिन लीजिए, एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, टेमाटर की संख्या छह है, उसके गाजर को भी गिन लेते हैं भई, 1,2,3,4,5, तो गाजर की संखिया यहां पर कितनी है? 5 है, अब किसका चितर दिखाई दे रहा है, सबी को? भर्टे का चितर दिखाई दे रहा है, भर्टा सबजी जो हर सब्जी में हम आराम से मेक्स कर सकते हैं, टेक है, तो चलिए इसकी भी 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ठीक है? तो यहाँ पर भटे की संख्या कितनी है? 12 है और उसके नीचे कौन सा दिखाई दे रहा है सबजी आपको? देखे तो जरा फूल गो भी बिल्कुल जिसकी संख्या कितनी दिखाई दे रही है? 1, 2 तो यहाँ पर फूल गोभी की संख्या कितनी दिखाई दे रही है? 2 है ना? अब बच्चो आपको यहाँ पर हेमवती के रसोई में कितनी सबजीया है? उन सबजीयों का चित्र भी आपके सामने प्रस्तुत है? है ना और उसकी संख्या भी आपके सामने प्रस्तुत है क्या आप सूची को देखकर सबजियों की संख्या लेख सकते हो जैसा कि अभी हमने आप किंती की है प्याज कितना है, टेमाटर कितना है, आप ये बता सकते हूँ ना, ठीक है, तो प्याज की संख्या कितनी है, जल्दी बताओ, चार है, आलू की संख्या, दस है, वैसे ही टेमाटर की संख्या कितनी है, छे, गाजर की संख्या कितनी दिखाई दे रही है, पाँच, भते की संख और आपने असानी से बता दिया कि कौन सी सब्जी कितनी संख्या में है तो यही चित्रात्मक निरुपण है उसी प्रकार से ऐक और चित्रात्मक निरुपण यहाँ पर दिया गया है जो कि आपके घर में गमलो में बहुत सारे फूल खिले हुए होते हैं, वैसे ही यहाँ पर भी कुछ गमले दिये हुए हैं, और उसमें भिन्ने भिन्ने प्रकार के फूल खिले हुए हैं, आईए जरा देखे तो सहीं इन गमलों को और उसमें खिले हुए फूलों को, कि वे कितनी संख्या में हैं, कितनी मात् में है. ठीक है? तो सबसे पहले ढमला आपको कौन सा दिखाई दे रहा है जरदेखर के बताईए? बिलकुल गेंदे का फूल है विःणों कि फूल का पहला गमला है. उसके बाद कौन सा गमला दिखाई दे रहा है आप लोगों को? सूरज मूखी के फूल का गमला. उसके बाद सेवंती के फूल का गमला है ना उसके बाद गुडहल है ना ठीक है जिसे आप लोग अपने इस्थानी भार्षा में क्या कहते हैं दस्मत है ना जो हर भगवान में जो जिस फूल को हम सबसे अधिक सढ़ाते हैं ठीक है ना तो गुडहल को हम दस्मत अपने इस्थ खानी भाषा में कहते हैं, और गुल्दान गुलाब के फूल का अब बच्चों क्या आप यहां पर देखकर बता सकते हो कि इस गुल्दान में गुलाब के कितने फूल हैं, बिल्कुल एक, दो, तीन, चार, कितने गुलाब हैं यहां पर? चार गुलाब हैं, अब आप देखकर के बता सकते हो कि दिये गए गमलों में से सबसे अधिक फूल किस में खिले हुए हैं, तो बच्चों आप अपनी बुक खोलिए और जल्दी से उसमें देखिए कि उन दिये गए गमलों में से किस गमले में किस फूल की संख्या सबसे पहाई दे रहा है, जिसमें सेवंती के कितने फूल हैं जरह गीनों तो, एक, दो, तीन, चार, पांट, छे, साथ, है ना, तो यहाँ पर सेवंती के कितने फूल हैं, साथ फूल हैं, इस प्रकार से सेवंती के फूलों की संख्या सबसे अधिक है, उसी प्रकार से आप दिये दसमत का फूल दिखाए दे रहा है जिसकी संग्या कितनी है एक दो तो सबसे कम फूल वाला जो गमला है वो कौन सा है गुडहल तो बच्चों अगली बारी आती है मिनेश के घर की आओ ज़रा देखे तो मिनेश ने अपने कमरे में कितने सारे खिलोने रखे हैं और कौन कौन से जानवर की खिलोने रखे हैं मिनेश ने अपने कमरे को खिलोनों से सजाया है और देखो यहाँ पर कितने प्यारे खिलोने दिखाए दे रहे हैं जिसमें तरह तरह की जानवर दिखाए दे रहे हैं तो चलिए देखते हैं तो यहां पर सबसे पहले रायर में उसने शेर का खिलाओना रखा हुआ है देखो तो ज़रा शेर का कितना खिलोना है यहाँ पर? एक, दो, तीन, चार, पाँच यहाँ पर शेर के पाँच खिलोने दिखाई दे रहे हैं, है न? ठीक है? वैसे ही आपको दूसरा खिलोना कौन सा दिखाई दे रहा है? बिल्कुल जो सभी को प्रिय होता है बंदर, है न? बंदर एक जानवर है जिसका खिलोना मिनेश ने अपने घर में रखा है कितने संख्या में उसने रखा है बंदर का खिलोना? ज़रा देखो तो एक, दो, तीन, ठीक है? वैसे ही अगला जो खिलोना है वो है हीरन का खिलोना, है न? हीरन के बच्चे का खिलोना दिखाए दे रहा है, बहुत प्यारा हीरन है ज़रा गिन करके बताओ तो उनकी संख्या कितनी है? एक, दो, तीन, चार, पाँट, छै, ठीक है? तो हीरन के खिलोनों की संख्या छै है, वैसे ही अगला जो खिलोना दिखाए दे रहा है वो है मोर, आप मोर को तो जानते ही हैं, है ना, हमारे भारत देश का राश्ट्रिय पक्षी, है ना, जो प्रतिक चिन्दम में से एक है मोर, है ना, तो आप सबी मोर से भी परचित हैं, तो जला गिन करके बताईए, कि मिनेश की घर में मोर का खिलोना कितना है, जल्दी से बता एक, दो, तीन, चार है ना, तो मिनेश ने अपने घर में मोर के चार खिलोने रखे हैं, ठीक है? अब अगला जो खिलोना है, वो कौन सा दिखाए दे रहा है आपको? भालू, बिल्कुल सही, है ना? भालू कितनी संख्या में हैं, जरा देखो तो जब्बेदार भालू, है ना, ठीक है? एक, दो, कितनी संख्या है उसकी? दो, तो बच्चों, आपने मिनेश के घर में इन खिलोनों को देखा और कितने खिलोने हैं, ये भी देखा अब क्या आप देखर के बता सकते हो? कि कौन-कौन से जानवर के खिलोने मिनेश के घर में रखे हुए हैं? मैंने आपको पहले ही बताया था तो जल्दी से आप फटा-फट बिना देरी किये उन जानवरों के नाम बताईए बिलकुल, शेर, बंदर, हीरन, मोर, भालू है ना? अब क्या बता सकते हो? क्योंकि हमने गिंती पहले भी कर चुकी हैं ना? तो क्या बता सकते हो? कौन से जानवर का खिलोना सबसे अधिक था? बिल्कुल यहां पर शेर का खिलोना, पांच, बंदर का खिलोना, तीन, हीरन का खिलोना, छै, मोर का खिलोना, चार और भालू जानवर का जो खिलोना था वो था दो तो यहाँ पर सबसे अधिक कौन है, सबसे अधिक संख्या किसकी है, हीरन की खिलोने की है, छै, अब क्या आप देख करके बता सकते हो, कि किन जानवरों के खिलोनों की संख्या बराबर है, तो बच्चों, आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, कि यहाँ पर हर एक जानवरों की संख्या, उनकी खिलोनों की संख्या अलग-अलग है, इसलिए किसी भी जानवर की खिलोनों की संख्या एक समान नहीं है, है न? तो इस प्रकार से आपने मिनेश के घर में स्थित खिलोनों के बारे में भी बहुत अच्छी जानकारी प्राप्त की, और उसे संबंदे सवालों का भी बहुत अच्छा जवाब दिया, तो चलिए ऐसे ही कुछ गतिविधी के साथ में हम लोग रसोई घर में चलते हैं, जहा पर चित्र में दिखाया गया है, अलग अलग प्रकार के बरतन है, हम भी अपने घरों में अलग अलग प्रकार के बरतन प्रयोग करते हैं, है ना, जैसे कि मीरा के रसोई घर में, मीरा के रसोई घर में जो सबसे पहला बरतन है, वो कौन सा दिखाई दे रहा है, आप सभी को दिखाई दे रहा है बिल्कुल कुकर जिसमें हम खाना दाल पकाते हैं वैसे ही अगले बरतन का चित्र पताईए कि वह कौन सा बरतन है जिलास और सबसे आखरी जो बरतन है वो कौन सा है कप अब बचों आप लोगों को क्या करना है हर एक बरतन के लिए एक खड़ी लैन का प् मतलब गंज की संख्या कितनी है एक दो तीन तो गंज की संख्या तीन है इसलिए हमें तीन खड़े लाइन का प्रयोग करते हुए उसकी संख्या को दिखाना है ठीक है उसी प्रकार से बोतल की संख्या कितनी है एक दो तीन चार पांच यहां पर बोतलों की संख्या पांच ह इसलिए बोतल के लिए पांच खड़ी लाइन खीच करके उसकी संख्या को दिखाओ, एक खड़ी लाइन, दूसरी खड़ी लाइन, तीसरी खड़ी लाइन, चौथी खड़ी लाइन, पांच भी खड़ी लाइन, तो इस प्रकार से हमने खड़ी लाइन से बोतल की संख्या को दिखाया, आप कुकर के लिए भी वैसे ही, कुकर जितनी संख्या में है, उतने ही उसके लिए खड़ी लाइन बनाईए, एक, दो, तीन, चार, कितने खड़ी लाइन हुए? चार खड़ी लाइन, है ना, मतलब कूकर की संख्या कितनी हुई, चार, वैसे ही आप गलास के लिए बनाईए, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, है ना, हमने कितनी खड़ी लाइन बनाई, गलास के लिए, दस खड़ी लाइन, मतलब गलास की संख्या क सबसे आखरी बरतन, जो सबसे छोटा बरतन यहाँ पर दिखाए दे रहा है, वो है कब? चलिए, उसके लिए भी आप खड़ी लाइन बनाईए जल्दी से, एक, दो, तीन, चार, पांच, छै, साथ, आट, नो, दस, ग्यारा, ठीक है? तो इस प्रकार से, कब की संख्या कितनी है? ग्यारा, है ना? तो बच्चों, यहाँ पर आपने क्या सीखा? कि हम किसी भी बरतन, या किसी भी वस्तु कि संख्या को बताने के लिए, हमने यहाँ पर खड़ी लाइन का प्रयोक करना सीखा, है ना? तो आप क्या करेंगे? इन खड़ी लाइनों को हम क्या कहेंगे? इन खड़ी लाइनों को हम कहते हैं टैली चिन्ह. तो आप किसी भी संख्या को, किसी भी वस्तुओं की संख्या को, किसी भी चीजों को प्रदर्शित करने के लिए आप जब खड़ी लाइन का प्रयोग करेंग तब हम उसे टैली चिन्ह कहेंगे, तो टैली चिन्ह के द्वारा भी हम चित्रों को देखकर संख्या आराम से बता सकते हैं, वह वस्तु कितनी संख्या में है, ठीक है? तो बच्चों, आपने टैली चिन्ह का प्रयोग करना भी सीखा, टैली चिन्ह का मतलब खड़ी लाइन के द्वारा वस्तु की संख्या को दर्शाना, चित्रों को देखकर वह वस्तु कितनी संख्या में है, उसके लिए उतने ही खड़ी लाइन का प्रयोग करना ही टैली चिन् दर्शाना सीखा, तो इसके पहले आपने जिन जिन चीजों को संख्या की रुप में दर्शाया था, आप उन वस्तुओं के लिए, उन चीजों के लिए, जैसे सबजीयों के लिए, और जानवरों के खिलोनों के लिए, और गाडियों के लिए, वहनों के लिए, आप क्या करें टेली चिंध का प्रेव करते हुए उनकी संख्या दर्श आएंगे। इसके साथ ही आपको एक और होमवर्क और देती हूं बच्चों। आपको क्या करना है आप जब अपने स्कूल आते हैं तो स्कूल से जब घर जाते हैं या घर से आप स्कूल आते हैं तो आपको रास्ते में जितने भी जानवर दिखाई देते हैं जैसे हम वह क्या दिखाई देंगे गाय दिखाई देगी मुर्गी दिखाई देगी बकरी तो आपको क्या करना है उन जानवरों को देख करके उनकी सूची तयार करनी है कि आते जाते रास्ते में कितने जानवर दिखे और उन जानवरों की संख्या को टैलीचिन्ह से दर्शाना है. तो आशा करती हूं बच्चों, आज का पाठा आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आया होगा, है ना, तो हम फिर से अगली कप्षा में इसी प्रकार की कुछ गत्वीधियों के साथ में मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद.